हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज से हम एक नई सीरीज की शुरुआत कर रहे हैं जिसका नाम है 2 मिनट सीरीज। तो यहाँ पे आज हम डिस्कस करेंगे Generalised System of Preference. तो देखिए ये जो सीरीज है इसमें हम लोग हर रोज अलग-अलग टॉपिक जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से या फिर कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको डिस्कस करेंगे। किसी भी एग्जाम में आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। तो मेनली आज हम Generalised System of Preference में डिस्कस करेंगे कि ये Generalised System of Preference जो है ये बेसिकली एक यूएस ट्रेड प्रोग्राम है जो डिजाइन किया गया है जो भी अलग-अलग डेवलपिंग कंट्रीज है जो यूएस के साथ बिजनेस करती है, इंपोर्ट या एक्सपोर्ट या जो मेनली ट्रेड्स करती है, उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए ये Generalised System of Preference दिया जाता है। लगभग यहाँ पे 129 डेजिग्नेटेड बेनिफिशियरी जो कंट्रीज है उनमें लगभग 4800 प्रोडक्ट जो है उन पे ड्यूटी फ्री एंट्री यूएसए लगाती है। तो अगर देखा जाए, ये 2019 की बात है कि यूएसए ने जो है भारत को टर्मिनेट कर दिया गया था as a beneficiary from Generalised System of Preference, लेकिन बाद में जो है नवंबर 2020 में जो बिडेन जब नए प्रेसिडेंट बन के आए उन्होंने फिर से उसको रिस्टोर कर दिया। तो अगर ये चलती रहती तो देखें कि यूएसए और इंडिया का जो ट्रेड है उसमें लगभग भारत को ऑलमोस्ट 5.6 बिलियन का जो एक्सपोर्ट इंडिया हमेशा यूएस के साथ जो है ट्रेड सरप्लस में रहती है तो उसको झेलना पड़ता। तो ये ग्राफ में देखें कि यूएस और इंडिया के हिसाब से अगर देखा जाए, चाइना फिलहाल जो है काफी ज्यादा ट्रेड में भारत से यूएस के मुकाबले ज्यादा है। ये 2020-21 का जो आंकड़ा है यहाँ पे आप देख सकते हैं, चाइना के साथ लगभग 60.7 बिलियन यूएस डॉलर और यूएस के साथ लगभग 55 यूएस बिलियन यूएस डॉलर जो है पिछले साल, पिछले फाइनेंशियल ईयर में इंडिया ने ट्रेड की थी। तो मेन अगर यहाँ पे ऑब्जेक्टिव या बेनिफिट्स के बारे में देखेंगे तो GSP यानी कि Generalised System of Preference ये सपोर्ट करती है जो पोर कंट्रीज है उनकी एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए टुवर्ड्स द डेवलप्ड कंट्रीज। तो मेनली यहाँ पे जो भी बेनिफिशियरी कंट्री है उन लोग को यहाँ पे सस्टेनेबल तरीके से अपनी जो ट्रेड जो है यूएस के साथ बढ़ाने का मौका मिलता है। मेनली अगर देखा जाए वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर के हिसाब से ये यूएस का लिए एक नॉर्मल ट्रेड लॉ है कि यहाँ पे अपने ट्रेड पार्टनर्स को प्रेफरेंस देनी पड़ेगी यहाँ पे, लेकिन उसमें कुछ भी डिस्क्रिमिनेशन यूएसए नहीं कर सकती है। और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से अगर देखा जाए इस ट्रेड रूल को कहा जाता है मोस्ट फेवर्ड नेशन क्लॉज। तो क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स पे लिख के बता सकते हैं भारत के लिए मोस्ट फेवर्ड नेशन भारत कौन सी कौन सी देश को भारत ने दिया है। तो इस वीडियो में आज इतना ही। तो इस वीडियो को प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। तो आज के लिए इतना ही। Take care, thank you and जय हिंद।